इसके लिए एक कटोरी सुजी एक कटोरी चकर चीनी और इलाईची पावडर और ठोड़े ड्रायपरूट डालने के लिए मैं रखी हूं और कटोरी में गी डाली हूं चालू करूंगी अभी यह कूक्टोरी में पानी डाल रही हूं कूक्क वेर में कटोरी पानी और एक कटोरी चीनी डाल रही हूं और स्मेल फ्लेवर के लिए यह इलाइची पाउडर और जाइफल का बारिक किया हुआ मिक्षर से वह डाल रही हूं अभी यह सुझी मैं घी में डाल रही हूं अभी यह सुझी लाल होने तक मैं थोड़ा घी में इसको श्टर करूंगी पूरी लाल कलर की हो गई है याने लड़ू के लिए तयार हो गई है तो अभी मैं ग्यास बन कर रही हूं अभी इदर शक्कर रखी थी उबालने के लिए वो थोड़ा गाड़ा होने तक मैं उबालूंगी फिर यह शक्कर का पानी पूरा चाचली इसमें डालूंगी फिर उसके लड़व बनाऊँगी पूरी चाचली तयार हो गई है अब ये चाचली में पूरे ये सोजी में डालने वाली हूँ और अब ये घीडाने के बाद ये थोड़ा पक्का होने के बाद उसके फिर मैं लड़व बनाऊँगी अब यह सब मिक्स करें डाला मैंने अब इसको थोड़ा थंडा करेंगे और उसके बार छोटे-छोटे लड्डू डालते वक्त लड्डू बनाते वक्त अब यह पूरा हो गया अब इसके लड्डू बना रही हूं इसमें ड्राइफ्रूट पूरा नरियल कीज पूरा डाल दिया करके पूरे ऐसे करके पूरे यह लड्डू तयार हो गए यह टेस्टी सुजी के लड्डू ही लुक्स कूक वेर में बन गये है थैंक यू बाई